दोस्तों ये डे टू का वीडियो है, जो कि मैंने आपको बताया था कि इसका कितना फ्लाइंग करते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। ये देखिए सामने आप जो देख रहे हैं ये फीमेल है, इसको मैंने थोड़ा स्लो कर दिया वीडियो को और ये फ्लाइंग करते करते यहाँ तक आ गई है सीढ़ियों से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो पार्ट वन देख लीजिएगा, उसके बाद ये पार्ट टू है।
मैं कन्हैया वेलकम करता हूं आपका PeTech&Travel में। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और दबाइए बेल आइकन को ताकि आपको मिले मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले।
तो ये देखिए मैंने केज में रखा हुआ है। केज अभी थोड़ा छोटा है क्योंकि मैंने आपको दिखाने के लिए इस केज में रखा है ताकि मैं आपको दिखा सकूं। और आप चाहें तो कुछ दिन के लिए छोटे केज में भी रख सकते हैं, बाकी आप इसको दो से तीन फीट का केज ज़रूर दें। नीचे मेल है और जो फीमेल है वो ऊपर बैठी हुई है। ये देखिए गेट को भी मैं खोल देता हूँ।
आओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आओ आओ।
जैसे ही मैंने गेट खोला, पार्ट टू है, मतलब यानी कि सेकेंड डे का ये वीडियो है।
आओ आओ
पार्ट वन जो था वो फर्स्ट डे का था, वो आप देख लीजिएगा कि आपको इसको कैसे, मतलब घर में आप नया नया लाते हैं तो ये उड़ नहीं जाएगा या भाग जाएगा, इस तरह से आपको अगर लगता है तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है।
आओ।
एक से दो दिन आप अगर इसको थोड़ा सा ट्रेनिंग देते हैं तो ये आपके साथ जिस तरह से आप करेंगे उस तरह से रहने के लिए ये हो जाते हैं, आदी हो जाते हैं। खाना वगैरह आप इनको प्रॉपर दें केज में, और कहाँ पे आपको निकालना है वहाँ पे अगर आप देते हैं तो ये आराम से आपको फॉलो करना स्टार्ट कर देते हैं। देखिए मेल बाहर आ चुका है गेट खुलते के साथ, और फीमेल भी बाहर आने के लिए रेडी है। आप देख सकते हैं, बस थोड़ा सा इंतज़ार करें क्योंकि मैं अभी सामने हूँ कैमरा लेकर, तो ये थोड़ा सा हल्का डरते हैं क्योंकि अभी नया नया है, सेकेंड डे है, और फिर धीरे धीरे फ्रेंडली हो जाएंगे तो फिर ये आपसे डरना बंद कर देंगे। ये देखिए ये जो फीमेल है वो अभी अंदर है, वो बिल्कुल अभी नहीं निकल रही, लेकिन उसको भी निकलना है। उसको जिस तरह से आप देख सकते हैं उसका मोमेंट, बॉडी मोमेंट, कि वो निकलने के लिए रेडी है लेकिन अभी नहीं निकल रही है। तो कैमरा लेकर हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे क्योंकि अब सेकंड डे है, थर्ड डे ये पूरा निकलना स्टार्ट हो गया था मेरे सामने। ये सेकंड डे का मैं आपको वीडियो दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने कंटिन्यू तीन दिन तक वीडियो को शूट किया था इनके कुछ मोमेंट्स को आपको दिखाने के लिए। और भी मेरे पास अलग अलग टाइप के बर्ड्स हैं, वो देखिए साइड में मेरा केज रखा हुआ है और मेरे पास केज भी अवेलेबल है। नीचे में कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये देखिए मेल, जहाँ पर मैं फूड उनको देता हूँ वहाँ पे जाने के लिए उतरने लगा है सीढ़ियों से। और ये देखिए अब फीमेल को भी पता चल गया कि मुझे बाहर निकलना चाहिए। ये देखिए फीमेल भी निकल चुकी है। और अब हम लोग थोड़ा सा पीछे हो जाएंगे ताकि इनको कोई भी डर ना लगे और ये आराम से जहाँ पर मैं फूड देता हूँ वहाँ तक ये आ जाए। पहला जो मैं फूड देता हूँ वो केज के अंदर देता हूँ ताकि इनको पता चले कि केज कहाँ पर है और केज के अंदर ही इनको फूड मिलने वाला है। और जब मैं केज खोलता हूँ तो इस ऐसे जगह पे फूड डालता हूँ, यानी कि सरसों वगैरह मैं छींट देता हूँ थोड़ा सा बाहर में, ताकि इनको, क्योंकि सरसों इनका बहुत ही फेवरेट होता है, एक तरह का इनका ट्रीट हो जाता है। तो सरसों खाने के लिए इनको कहाँ पे पता है लग जाता है कि कहाँ पे मुझे जाना चाहिए। कुछ बर्ड्स आप पीछे देख सकते हैं, वो सारे मेरे कलेक्शन में अवेलेबल है, वो सारे सेल के लिए हैं।
ये देखिए फीमेल, फीमेल का मैंने सबसे स्टार्टिंग में ही वीडियो में दिखाया था कि सीढ़ियों से किस तरह से ये ऊपर से उड़ते हुए उतरी थी, और वो मैंने वीडियो फर्स्ट में दिखा दिया है। और ये मेल को मैं अभी दिखाऊंगा, मेल भी हल्का फुल्का फ्लाई करता है, ज़्यादा फ्लाई ये नहीं करते हैं। और ये सीढ़ियों से वो नीचे की तरफ फ्लाई करेगा हल्का सा, वो मैंने रिकॉर्ड किया हुआ, तो मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। वैसे ये आराम से उतरते हैं, बहुत ही कम उड़ते हैं और बिल्कुल ये उड़ के भाग नहीं जाएंगे। ऐसा अगर आपको लगता है फर्स्ट टाइम परचेज करते समय थोड़ा सा लगता है कि ये उड़ के जाएंगे या फिर उड़ के भाग जाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप इसे परचेज कर सकते हैं। और ये बहुत ही जल्दी घरेलू मतलब फ्रेंडली हो जाते हैं, आपके साथ घुल मिल जाएंगे और आपके आसपास में ये धीरे धीरे चलेंगे फिरेंगे, उड़ते बिल्कुल भी नहीं। ये देखिए हल्का सा फ्लाई मैं आपको दिखाता हूँ मेल का। ये देखिए यहाँ पे मैंने वीडियो को स्लो कर दिया है। ये देखिए मेल को, बस इतना ही हाइट ये उड़ते हैं। वैसे चाहे तो ये थोड़ा ऊपर भी उड़ सकते हैं, लेकिन बहुत ही कम ये फ्लाई करना पसंद करते हैं और बहुत ही नीचे नीचे ही उड़ते हैं। थोड़ा सा मैंने देखिए यहीं पे मैंने सरसों छीड़ दिया है हल्का सा गार्डन एरिया की तरफ, और यहाँ पे पानी जो हल्का गिरा हुआ है, पानी तो मैं इनको केज में भी देता हूँ, और ये बाहर में गिरा हुआ पानी भी पीना पसंद करते हैं। ज़मीन पर ये बरसात का पानी कुछ आ गया है, और यहीं पे मैं सरसों वगैरह छीड़ देता हूँ ताकि ये यहाँ पे निकल कर अपना थोड़ा एक आध घंटा इनको घुमाना भी ज़रूरी होता है। एक आध घंटा पर डे घुमाने के बाद फिर से मैं इन्हें केज की तरफ ले जाता हूँ। ये देखिए ये ऑटोमेटिक सीढ़ियों तरफ से आप पीछे से थोड़ा सा ऊपर जाने के लिए बोलेंगे तो ये सीढ़ियों की तरफ जाना स्टार्ट कर देते हैं। जहाँ पे आप रखेंगे उस तरफ ये जाना स्टार्ट कर देंगे। ये सेकंड डे है, इनको नहीं पता चल रहा है केज में किस तरह से जाना है, किस तरह से रहना है। थर्ड डे का वीडियो में ये प्रॉपर केज के अंदर जाना स्टार्ट कर चुके थे। ये देखिए मेल को हल्का सा मैंने पुश किया और वो चला गया केज के अंदर। थर्ड डे का वीडियो मैं आपको इसके बाद दिखाता हूँ, वीडियो पे बने रहें।